DB GD का न्यू रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन फाइनली आउट हो चुका है काफ़ी टाइम के बाद। बट हाँ, मुझे पता था कि सितंबर फर्स्ट वीक पे आउट होगा और मैंने टेलीग्राम पे लगभग सात आठ दिन पहले बताया भी था कि हाँ आ जाएगा, क्योंकि अब टाइम हो गया ना। लास्ट टाइम तीन सितंबर को आया था, उसी बेसिस पे इन्होंने इस बार भी रिलीज किया। मैं फुल डिटेल्स यहाँ पे डिस्कस करूँगा, उससे पहले बता दूँ Telegram channel Online Education के नाम से है, वहाँ पे मैंने पहले ही आप सभी को इन्फॉर्म कर दिया है, तो डेफिनेटली उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है मैंने, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है मैंने। तो डेफिनेटली जो भी कैंडिडेट नहीं जुड़ो जुड़ जाना, क्योंकि B S F R O R M का जो भी अपडेट आता है वहाँ पहले से पहले आपको मिल जाता है। पहला नंबर तो देख सकते हैं सर आप सभी, नाविक जीडी का है, नाविक डीबी का है, यांत्रिक का इस बार यहाँ पे फिर से वैकेंसी आया। लास्ट टाइम यांत्रिक को यहाँ से हटा दिया गया था। यहाँ पे अगर ए फॉर्म फिलिंग की बात कर लेते हैं तो आठ सितंबर दो हज़ार तेईस से लेके बाईस सितंबर दो हज़ार तेईस के बीच में आपका फॉर्म फिलअप होगा। उसके बाद एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करेंगे यहाँ पे, तो नाविक जनरल ड्यूटी का पेपर होने वाला है, नाविक डीबी का भी पेपर होगा और यांत्रिक का पेपर होगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो टेन प्लस टू आपका पास होना चाहिए। खैर डीबी के लिए टेंथ पास, जीडी के लिए ट्वेल्थ पास और यांत्रिक के लिए आपका डिप्लोमा वगैरह होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट, ये यांत्रिक वालों के लिए तो उतना ज़रूरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे एज की अगर बात कर लेते हैं तो मिनिमम आपका एज अट्ठारह साल और मैक्सिमम एज आपका बाईस साल। ठीक है, एक मई दो हज़ार दो से लेकर तीस अप्रैल छः दो हज़ार छः के बीच में जो भी कैंडिडेट बॉर्न हुए हैं वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। दूसरी बात यहाँ पे अगर वैकेंसी की बात कर लीजिए, हाँ S C S T O B C category के कैंडिडेट है तो डेफिनेटली सर आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन की भी बात की गई है। नाविक जनरल ड्यूटी की बात कर लेते हैं तो सीट 104 है, ईडब्ल्यूएस की 27 है, ओबीसी की बावन है, एसटी की 35 है और एससी की फोर्टी टू है और टोटल टू सिक्सटी पोस्ट है यहाँ पे जीडी की। डीबी की यहाँ पे डीबी की एज यूजुअल हमेशा कम पोस्टें आती थी, इस बार भी कमी है। ठीक है, और यांत्रिक, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के कैंडिडेट यहाँ पे अपनी पोस्ट देख सकते हैं। वैकेंसी कुछ कम ज़्यादा हो सकती है, पॉइंट यहाँ पे फर्स्ट पे मेंशन कर रखा है। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। The selection of candidate based on all India merit के बेसिस पे परफॉर्मेंस पे आपका मेरिट बनता है। स्टेज फर्स्ट होता है, स्टेज सेकंड, थर्ड, फोर्थ होता है। सारा का सारा मैं आप सभी को एक्सप्लेन करूंगा, परेशान मत होना। ठीक है, बायोमेट्रिक ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ, स्टेज फर्स्ट आपका पहला नंबर फॉर्म फिलअप के बाद आपका कंप्यूटर टेस्ट होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इसमें, क्योंकि कोई कुछ भी डॉक्यूमेंट में गलती कर देता है भाई, एग्जाम तक देने नहीं देते, मतलब कि डॉक्यूमेंट्स बहुत अच्छे से करना होता है। बायोमेट्रिक रीडिंग ठीक है। यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं पेपर पैटर्न की, तो देखो जो केवल नाविक डीबी का पेपर देते हैं उनको सेक्शन फर्स्ट का केवल पेपर देना होता है। तीस नंबर आपको लाने होते हैं और सत्ताईस नंबर मतलब पास होने के लिए you are, E W S और ओबीसी, ये मिनिमल मार्क्स है। ठीक है, और twenty seven number S C S T category के कैंडिडेट को लाने होते हैं। पचास नंबर का पेपर होता है, सॉरी साठ का। ठीक है, अगर मैं बात कर लेता हूँ नवी जीडी के कैंडिडेट को यहाँ पे, तो उनको डीबी का भी पेपर मतलब सेक्शन फर्स्ट ये वाला तो देना ही है, मतलब ये ये वाला सेक्शन फर्स्ट ये साठ क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करना ही है। उनका एक अलग से पेपर साथ में ही होगा पचास नंबर का, जिसमें आपका एडवांस मैथ और एडवांस आपका फिजिक्स साइंस आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो वो देखो थर्टी प्लस ट्वेंटी यहाँ पे फिफ्टी नंबर हो जाते हैं और उसके बाद Twenty seven plus seventeen forty four. बोलोगे भैया ये क्या है पेपर का पैटर्न, तो मैं बता देता हूँ तीस नंबर तो आपको उन साठ में लाना है और जो एक पचास नंबर का पेपर और होगा उसमें आपको बीस नंबर ऐसे लाने हैं, मतलब मिनिमल आपको पचास नंबर एक सौ दस का टो, टोटल पेपर होता है, उसमें आपको एक पचास नंबर स्कोर करना पड़ेगा। उसका यहाँ पे दोनों सेक्शन में पास होना यहाँ पे कंपलसरी रखा गया है। सेम टू सेम जीडी के लिए बता दिया, डीबी के लिए बता दिया, यांत्रिक के कैंडिडेट देख सकते हैं सर, आपको समझ में आ गया होगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अगर पेपर पैटर्न की बात कर लेते हैं तो कुछ इस तरह का पेपर पैटर्न है। Details of examination, maximum marks sixty हो गए, टाइम आपको 45 मिनट का मिलेगा, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 60 है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो मैथ के कितने क्वेश्चन आएंगे, मैथ्स के बीच होंगे, साइंस के दस होंगे, इंग्लिश के पंद्रह, रीजनिंग के दस और जीके के पाँच क्वेश्चन होंगे। उसके बाद थोड़ा दूसरी साइड थर्टी क्वेश्चन यूआर और twenty seven question for S C S T category के कैंडिडेट के लिए होने वाले हैं। क्लास टेंथ का सिलेबस के बेसिस पे चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। आगे सेक्शन सेकंड की अगर बात कर लेते हैं तो मैक्सिमम मार्क्स आपका फिफ्टी होगा, टाइम थर्टी मिनट का मिलेगा, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका फिफ्टी होंगे। मैथ के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, फिजिक्स के twenty five question, twenty number passing mark आपको लाना पड़ेगा। इन कैटेगरी से नीचे S C S T category के कैंडिडेट को केवल सेवनटीन मार्क्स लाने पड़ेंगे। इस तरह सेकंड जो होगा आपका वो मतलब फिर से कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपका फेज सेकंड एग्जाम होगा, जिसमें मेडिकल वगैरह टेस्ट होता है, वो सारी की सारी चीज़ें होंगी। नेक्स्ट पीएफटी टेस्ट भी सेकंड स्टेज में ही होता है, वहाँ पे पहले डॉक्यूमेंटेशन हो जाएगा, फिर आपका पीएफटी टेस्ट होगा। पीएफटी टेस्ट में क्या होगा, 1.6 किलोमीटर का रनिंग होगा, 20 स्क्वाट्स होंगे, 10 पुशअप्स होगा। आगे बढ़ते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत अच्छे से होता है, इनिशियल मेडिकल एग्जामिनेशन फिर होगा, अगर कोई अनफिट होता है तो आपको इक्कीस दिन का मेडिकल एग्जाम भी मिलेगा। आगे बढ़ते हैं और नीचे चलते हैं और कुछ preparation for final merit list. Final merit list तो आपका पेपर के बेसिस पे ही बनती है, कुछ यहाँ पे नहीं है। टाई ब्रेकिंग रूल वगैरह ये इंपॉर्टेंट होता नहीं है क्योंकि जब बहुत मुश्किल है जो ऐसा कोई मैच करता है। आगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या है आपके जो has to list up to thirty first August two thousand twenty four. हाँ देखो, जो भी आप अपने डॉक्यूमेंट्स बनवाओगे ना उनकी वैलिडिटी मिनिमम कम से कम इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक तो होनी ही चाहिए। डॉक्यूमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं यहाँ पे, मैं आपको बताऊंगा डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स में गलती हो जाती है फिर बाद में आपको दिक्कत हो जाती है। ठीक है, how to apply form कैसे, आठ सितंबर दो हज़ार तेईस से लेकर बाईस सितंबर दो हज़ार तेईस के बीच में आप इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। और इसका जो आ, मतलब डॉक्यूमेंट्स का फिर से वहाँ पे मेंशन कर रखा है इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस, मतलब कि जो आपका डॉक्यूमेंट्स बना होना चाहिए इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक बना बन जाना चाहिए। मतलब मैं बता देता हूँ अभी भी जिनका जो नहीं बना है वो आज ही या फिर एक दो दिन में मैं आपको बता दूंगा फुल डिटेल, तो आप अप्लाई करके वो चीज़ को कंप्लीट कर सकते हो। आगे यहाँ पे बढ़ते हैं, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या अपलोड करने पड़ेंगे तो वो अब बात की बात है यहाँ पे, और भी अगर कुछ ज़रूरी मिल जाता है। एग्जामिनेशन फ़ी भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है, थोड़ा सा फीस I think इन्होंने बढ़ा दी है। S C S T category के कैंडिडेट को यहाँ पे fee I think I hope नहीं देनी पड़ेगी, या रिक्वायर्ड टू पे फी, बाकी तीन सौ रुपये यहाँ पे फ़ी पे करनी पड़ेगी। बाकी सारे जो भी कैंडिडेट हैं उन सभी को एग्जामिनेशन सिटी आपको अपने सिटी में देखने को मिल जाएगा। और S C S T category के कैंडिडेट है तो सर आपको खर्चा पानी भी मतलब ये कोस्ट गार्ड देता है, तीस किलोमीटर से दूरी है, वो चीज़ हमें यहाँ पे बता रखा है। पेपर की बात कर लेते हैं कब क्या चीज़ें होने वाली हैं, तो पेपर आपका मिड इन दिसंबर पर कराया जाएगा। मतलब कि मैं बता देता हूँ आज एग्जाम डेट है यार, अब सीधा बता देते हैं, लगभग आपका बीस से लेके 24 तारीख के बीच में एक डेट जरूर होगी, 20 से 24 के बीच में एक डेट जरूर होगी, ये आपका पेपर डेट है। उसके बाद आपका जो स्टेज सेकंड होगा मिड जनवरी पे होगा, स्टेज थर्ड आपका एंड अप्रैल अर्ली मई 2024 पे होने वाला है। एग्जामिनेशन सिटी भी ठीक है, ठीक है, एडमिट कार्ड रिजल्ट डिक्लेरेशन वो थर्टी डेज के अंदर आ जाएगा, ठीक है। आगे तो ये फुल थी डिटेल्स। आप सभी के इसमें कोई भी डाउट आता है तो बताइएगा, मैं शाम तक एक वीडियो कवर करने की कोशिश करूंगा जो आप सभी के कॉमन कॉमन से डाउट होंगे, ठीक है। पूरा का पूरा मैंने एक बार आपको थोड़ा सा और ये चीज़ दिखा देता हूँ कब क्या प्रोसेस होगा वो ये, ठीक है। स्टेज सेकंड जो होगा आपका मिड एंड जनवरी 2024 पे होगा। मान लो लास्ट स्टेज जो है वो एंड अप्रैल मई पे आपका हो जाएगा और जून तक, जून जुलाई तक आपका ज्वाइनिंग हो जाने वाला है। तो ये था फुल अपडेट। आप सभी को कैसा लगा जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो सब्सक्राइब का ऑप्शन होता है, जरूर कर लीजिएगा। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद, all the best, take care everyone, thank you, bye bye.